ब्रू एक बड़ी असा सीलिंग फैन है नहीं यार कौन से ब्रांड का सही रहेगा? भाई सीलिंग फैन ही तो है यार कोई भी लगा दे सस्ता, महेंगा, सबने हवाई एक सी देनी है देगी दोस्तों अगर आप भी सीलिंग फैन के बारे में कुछ ऐसा ही सोचते हैं, तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी बन जाता है ये दोस्तों मैं नहीं चाहता कि आप ऐसी गलती वापस करें दोस्तों इसी विज़े से मैं ले के आचका हूँ आज की ये वीडियो, दिमिश्का दोस्तों मैं हुछ साहिल और आप देख रहे हैं, खोल स्री दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सीलिंग फान्स के बारे में देखी दोस्तों, इस वीडियो में रखा है मैंने परफेक्ट और प्रसाइस बाइंगा बताऊँगा जल्दी से ऐसे वो कौन से पॉइंट्स है जो आपने हमेश्वा याद रखने हैं कोई भी एक सीलिंग फान कुरेने से पहले इताइन दोस्तों, मैं ले के आ चुका हूँ आपके लिए मेरे चुने वे टॉप फाइफ बेस्स सीलिंग फान्स जो आपके लिए इस समर में एक बेस्ट परचे साबित हो सकते हैं देखिए आपके पास दो ओप्शन है पहला ओप्शन यह है कि आप जाएए शॉप कीपर के पास शॉप कीपर को जिस फैन पे ज़्यादा मार्जन है वो आपको पहले बाद तो वही चेप देगा और आप बिना किसी अंडिस्टान्डिंग के वही फैन अपने पास लियाएंगे और अपने लिए एक गलग बाइं डिसीजन को ले लेंगे दूसरा ओप्शन यह है दोस्तों कि अगर आप इस फीडियो को एंड तक देखेंगे बिदाउट स्किप किये तो दोस्तों I can assure you, in fact I can guarantee you कि आप एक सीलिंग फैन लेने के एक्सपर्ट बन जाएंगे तो चलिए फिर विदा किसी देरी के, let's get started दोस्तों कोई भी फैन अडिसे पहले सबसे पहले आप CMM rating और RPM को जरूर चेक करेंगे CMM यानि की cubic meter per minute देखें दोस्तों यह बहुत जबाइंबॉल्ट होता है यही चीज़ डिफाइन करती ही जो आपका fan है कितनी air delivery कर रहा है आपकी cubic meter area पे every minute और दोस्तों यह आप कैसे जानेंगे simply अपने fan की CMM rating को जान कर फिकर मत करें कि यहीं कि टॉप फाइक ही रहाश की लिज़ पे सबकी CMM rating में आपको definitely बताऊंगा इतना ही दोस्तों आप RPM यानि की rotation per minute को भी बहुत असानी से जान सकते है किसी fan क्यों तो डिरेक्ट भी बताता है कि जो आपका fan है कितनी speed पर work करने वाला तो दोस्तों देखिए CMM और RPM दोनों ही बहुत important point है इस चीज़ को आप बिलकुल याद रखेंगे अगला point दोस्तों जो आपने बिलकुल याद रखना है वो हो गया आपके fan के अंदर number of blades देखिए दोस्तों आपको market के अंदर 3 blade fan 4 blade fans जिसे कई सारे fans जरेकों मिल जाएंगे लेके नगर आप मेरी राय मांगेंगे तो देखिए मुझे 3 blade वाले fans जादा भेतर लगते हैं आपके 4 blade वाले fans से reason बहुत ही simple है देखिए दोस्तों जितने कम blade होंगे उतना ही आपके motor पे कम load परेगा और ऐसे में air friction भी बहुत कम होगा तो देखिए दोस्तों आपका airflow जादा अच्छे से maintain रहेगा आपके 3 blade fan के अंदर इतना ही नहीं आपकी जो basically noise होती है वो भी बहुत कम रहेगी और motor के पे दोस्तों बहुत कम load आएगा तो देखिए 3 blade वाले fan बिलकुल optimal choice होते हैं एक perfect choice बन सकते हैं आप सभी के लिए although ये फिर भी आपकी choice है मैं इसको totally आपकी decision के उपर ही छोड़ता हूँ देखिए दोस्तों बहुत simple सा formula है जिस fan की जाता voltage होगी वो उतने जदा आपकी बिजली का load भी लेगा और ऐसे में दोस्तों आपकी बिजली का बिल जादा भी आएगा तो हमें हमेशा एक ऐसे fan की तरफ बिलकुल भी नहीं जाना है हम हमेशा एक ऐसे fan की तरफ जाएंगे जो पहली बद तो कम बिजली का load ले और उसी कम बिजली के अंदर हमें काफी अची performance दे काफी अच्छा एक airflow दे देगे दोस्तों टॉप 5 की best की list में मैं आपको हर एक fan की average electricity consumption बताऊंगा तो अगर आप इस video को पूरा end तक देखते हैं बेना skip किये तो I can ensure you कि आप धेर सारी value लेकर जा सकेंगे मोटर सिर्फ copper material की है दोस्तों आपने ये चीज़ इंशार नहीं करनी है आपने ये चीज़ इंशार करनी है कि जो आपके fan की motor है वो 100% copper material की होनी चाहिए देखिए दोस्तों जितने भी आपके copper motors होती है ये आपकी heat को बहुत efficiently transfer करती है और याद रखिए कि ये आपकी aluminium motor से बहुत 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 होती है और ये चीज़ भी आपने याद रखिए दोस्तों कि जो copper motor की life होती है आपकी aluminium motor से कई ज़दा होती है तो इसलिए हमेशा जो आपनी motor है वो 100% copper की ज़रूर हो नहीं ही चाहिए market के अंदर आप ceiling fan लेने गए हैं आपने BLDC का नाम ज़रूर सुना होगा अब BLDC क्या है ये चीज़ आपको नहीं पता तो दोस्तों फिगर मत करें क्योंकि ये चीज़ आपको बहुत simple language पर समझाता हूँ BLDC basically brushless DC motors होती है जो कि आपके fan के अंदर लगाए जाती है और दोस्तों जो आपके fan के दर normal DC motors होती है BLDC motors आपके normal DC motors से बहुत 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 ज़ादा energy efficient होती है BLDC motors दोस्तों आपकी electricity consumption को बहुत हद तक कम कर देती है in fact आपके busy car भी दोस्तों बहुत ही कम आता है तो यहाद हैं दोस्तों BLDC motors अगर आपके fan के अंदर लगी हुई है then absolutely it's an amazing thing just for your information दोस्तों आपको एक चीज़ बता दू कि जितने भी आपके double ball bearing वाले fan होते है इसके अंदर क्या होता है कि जो आपकी एक bearing होती है यह आपके motor को समालने का काम करती है और दूसरी bearing आपके fan के shaft को समालने का काम करती है विराज जितने भी आपके single ball bearing वाले fan होते है उसके अंदर जो यह एक अकेली bearing होती है यह दोनों काम अकेले करते है तो देखे यहापर यह चीज़ आपर याद रहती है कि जितने भी आपके double ball bearing वाले fans है उनकी life कई जादा होती है आपकी single ball bearing वाले fan से तो दोस्तो इस चीज़ को भी आपने बिल्कुल याद रखना है आजकल market के तो दोस्तो आपको कई ऐसी company सेथिकों मिल जाएंगी जो की दावा करती है कि उनके fan है बिल्कुल एक dust three coating के साथ आते है यानि कि उनके fan के दो दोस्तो डश्ट बिल्कुल भी नहीं जमने वाली है लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता दोस्तो क्योंकि ये totally एक marketing gimmick है हाँ बस थोड़ा सा फ़रक यह होगा कि अगर आपने fan को 15 दिन में एक बाश आप करें दोस्तो वी fan को आप 30 दिन में एक बाश आप करेंगे लेकिन आप साफ दरूर करेंगे तो दोस्तो देखिए आपको dust three वाले marketing gimmick के अंदर नहीं आना है आपको अपने लिए एक बड़ी अचा fan लेता है उसकी specifications को दानके dust three वाले दोस्तो आपार्ट को totally ignore कर दीजिएगा तो चलिए अब मैं आपको दिखाऊंगा top five best ceiling fans जिसका आप सभी को इंदजार था smart number five position we have Bajaj F-Road ceiling fan इसका price आपको करीब करीब सिर्फ और सिरुफ तेरा सो रुपे के आप सपाजर को मिल जाएगा याद रखें दोस्तों कि जो fan है ये एक भैतरी fan है क्योंकि यहाँ पर जोसकी power consumption है दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ 56 watts तकी देने को मिल जाती है tiny दोस्तों इस fan की speed आपको 340 rpm तक देने को मिल सकती है दोस्तों याद रखें कि इस fan के अदर आपको 205 cm का airflow देने को मिल जाएगा और दोस्तों इस fan की जो motor है वो 100% copper material की बनी है इस fan की दोस्तों जो blades हैं आपको aluminium के देने को मिल जाएंगे जो की totally ribbed blades हैं जो की दोस्तों बेस्ट हैं आपके aerodynamics के लिए इताएंगे दोस्तों ये एक double ball bearing fan है और यहाँपे आपको काफी इच्छी high-talk motor देने को मिल जाएती है दोस्तों अगर आप इस fan को 14 गंटे इस्तमाल करते हैं हर रोज दोस्तों आपको जो बिजडी का बिल है एक महिने के लिए सिर्फ और सुर्फ around 188 रुपीज तक ही आएगा दोस्तों बात करें हैं आप इसकी warranty की तो आपको बजाच की तरफ से इस product की उपर 2 साल की warranty देने को मिल जाती है यह चीज़ याद खिए दोस्तों की जो fan है यह सिर्फ और सिर्म आपकी small and medium size room के लिए बिल्कुल एक fit option रहता है और तो fan बहुत ही अच्छा है तो आप चाहिए इसको बिल्कुल check out कर सकते हैं याद खिए दोस्तों सभी fans के best bank link आपको नीचे description box पुल जाएंगे देखिए दोस्तों हम आप के लिए धेर सारी मिनत करके ऐसी research full videos लेकर आप आते हैं तो अगर आपकी इस video से help होती है तो प्लीज इसको like जरूर कर दीजेगा चानल को आप subscribe भी कर सकते हैं अगर आपको माई list में कोई भी product person लाता है आप उसको simply buy भी कर सकते हैं अगर आप नीचे टाएंगे description box पुल आपको सभी के best bank link देखने को बेच जाएंगे अगर आप उन links पे click करके उन products को buy करते हैं तो पहली चीज तो ही कि आपको कुछ extra pay नहीं करना पड़ेगा तूसरी चीज ये कि आपके इसा करने से हमारी और हमारी चानल की थोड़ी सी help हो जाती है देगे दोसरों आप के लिए कोई भी sponsored content नहीं लेके आते हैं ये चानल सिर्फ और सिर्फ आप लोग की प्यार की वज़े से ही चलता है चली किटिंग बाक तो वीडियो वह उपस बड़ते हैं टॉप फाइज सेक्शन की तरफ स्वाट फूर्थ पोडिशन वी आफ क्रॉम्टन हिल ब्रेस सीलिंग फैन इस फैन का प्राइस आपको सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपीज के आसपने को मिल जाएगा याद है कि दोस्तों की जो पूरे फैन की पावर कर्जम्शन है वो अराउं 75 वाट्स तक ही देने को मिल सकती है इतना ही नहीं दोस्तों आपको इस फैन की स्पीड 370 RPM तक देने को मिल जाएगी दोस्तों यहाँ पे इस फैन का जो आपको airflow है अराउं 25CMM तक का देने को मिल जाएगा और याद रखे दोस्तों की इस फैन के अंदर भी आपको 100% copper material की motor देने को मिल जाती है इतना ही दोस्तों आप इस फैन के अंदर aluminium blades देने को मिल जाते हैं जो की totally rust free coating के साथ आते हैं कोई भी rust इस पे बिल्कुल भी नहीं जमने वाला है याद रखे दोस्तों की इस फैन के अंदर आपको double ball bearing देने को मिल जाती है इतना ही दोस्तों यहाँ पर अगर आप इस फैन को 14 घंटे के लिए चलाने हैं हर रोज वो भी एक महिने के लिए तो दोस्तों आपको जो electricity consumption है एक महिने के लिए around 2500 रुपे के आसपास देने को मिल जाएगा दोस्तों इस फैन के ऊपर आपको Crompton की तरफ से 2 साल की terrific warranty देने को मिल जाती है और तो इसके feature बिलकुल similar है बजात की जैसे लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो airflow है अगर आप experience करेंगे तो आपको Crompton के इंतर जाद अच्छा airflow देने को मिल जाएगा तो आप चाहें तो उसको बिलकुल check out कर सकते हैं अगर थरी position we have Havel's festival ceiling fan इसका price आपको करीब करीब 2,600 रूपीस के आसपन को मिल जाएगा याद कि दोस्तों इस जो fan है around 74 watts तक की motor के साथ आता है इतना ही दोस्तों यहाँ पे इस fan की speed आपको 400 rpm तक देने को मिल सकती है और दोस्तों यह चीज़ आप याद रखिए कि इस fan के अंदर आपको 238 cmm का airflow देने को मिल जाएगा दोस्तों इस fan की जो motor है वो भी 100% copper की बली है कमा की चीज़ यह है दोस्तों कि आपको जिसके blade है बहुत एक decorative material के देने को वेल चाहते है इतना ही नहीं वो aerodynamically design पी गिये गए है दोस्तों यह भी एक double ball bearing वाला fan है और साथ ही साथ दोस्तों हैवल्स कहता है कि यह एक dust resistance fan है जो कि totally मुझे एक marketing gimmick रखता है आपको दोस्तों ऐसे जहासे में नहीं आना है अगर आप इस fan को दोस्तों 14 गंटे के लिए चला रहे हैं हर रोस वो भी एक महीने के लिए तो around job का बिजरी का bill है एक महीने का दोस्तों आपको कुछ 248 रुपीज के आसपास देने को मिल जाएगा यार दगी दोस्तों कि हावल्स की तरफ से आपको इस fan की उपर दो साथ तक की टेलेफिक वारटी देने को मिल जाती है दोस्तों इस प्रड़क का कमा की चीज मुझे यह लगती है कि आपको इसका बहुत एक stylish और काफी modern design देने को मिल जाता है तो आपको इस fan के अंदर काफी इच्छा एक airflow भी देने को मिल जाता है तो आप चाहें तो उसको बिलकुल check out कर सकते हैं स्वान नबर टू पूशिशन वी हाफ उशा डेफडिल ब्लूम सीलिंग फैन इसका प्राइस आपको करीब करीब 3,000 रुपीस के आपको मिल जाएगा याद के दोस्तों कि इस फैन के अंदर आपको 85 वाट्स तक की मोटर देने को मिल जाती है इस फैन की स्पीड आपको 380 rpm तक देने को मिल सकती है दूस्तों इस फैन के अंदर आपको 240 cm का airflow देने को मिल जाएगा इतना ही दूस्तों इस फैन की जो मोटर है वो आपको 100% copper material की देने को मिल जाएगी दूस्तों यहाँ पर यह फैन moisture, oil and scratch proof भी है तो ये भी एक double ball bearing fan है और साथ ही साथ उशा कहता है कि ये एक dust resistance fan है जो कि totally एक marketing gimmick है ऐसा कुछ नहीं होने वाला है और दोस्तो यार रखिए जो fan है काफी अच्छा work कर सकता है इन फैक्ट आपकी low voltage के अंदर भी और दोस्तो अगर आप इस fan को 14 गंट के चला रहे हैं हर रोज एक महिने के लिए तो जो आपकी बिजरी का बिल है वो around 285 रुपीज तक आएगा और दोस्तो ये फैन अथकोरा सा मुझे पावर हंगरी लगता है लेकिन इसका जो design दोस्तो मुझे बहुत ही ज़ादा पसंद आता है काफी terrific लगता है देखने में और साथ ये साथ दोस्तो उशा की तरफ से आपको इस फैन की ऊपर दो साल की terrific warranty दे निको मिल जाती है का आप चाहे तो इसको बिलकुल check out कर सकते हैं आप फर्स पोजिशन वी हाव आटमबर्ग रेने सा सीलिंग फैन इसका प्राइस अपो करीब करीब 3,500 रुपीस के आप देखने मिल जाएगा यादखिए दोस्तों कि इस फैन के अंदर आपको देखने मिल जाती है वी लडी सी मोटर यानि की दोस्तों ये फैन के अंदर इस फैन के साथ आपको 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 एक रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों इस फैन के साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा और साथ ही स fan की speed को adjust कर सकते हैं sleeping mode अज़ेस्ट कर सकते हैं in fact अपनी LED को on off कर सकते है LED से यारा है दोस्तों कि आपको इस fan के अंदर LED light भी देने को बिश जाती है साथ दोस्तों जो fan है एक constant speed पर end करता है कोई भी अगर आपकी back side पर fluctuation हो रही है इस fan को कोई फरक नहीं पड़ता याद की दोस्तों कि अगर आप इस fan को 14 गंटे की चला रहे हैं हर रोज एक महिने के लिए तो आपको जो बिजदी का बिल है एक महिने के लिए सिर्फ और सिर्फ 94 रूपीज आने वाला है which is terrific दोस्तों Adam Berg की तरफ से आपको इस fan की ऊपर तीन साल की terrific warranty दिको मिल जाती है इसका modern design और इसका बैतरी ने अफरों दोस्तों मुझे बहुत पसंद आता है in fact आपको इस ज़्यादा और एक fan के दर क्या चाहिए तो आप चाहें तो उसको बिल्कुछ check out कर सकते हैं तो ये थे आज के माई top 5 best ceiling fans अगर आप चाहते कि मैं future में ऐसी refrigerators की ऊपर या आप इस solar inverters की ऊपर या फिर आपके लिए special summer series लेके आऊ तो आप मुझे ये चीज़ comment section में लिखके जरूर बताईए और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके कोई मनपसिदीर टॉपिक के ऊपर नई नी वीडियो बनाओ तो दोस्तो आप मुझे ये चीज़ भी comment section में लिखके पूछ सकते हैं या बता सकते हैं क्योंकि मैं आपके comment के reply करना बिल्कुल भी नहीं बूलता तो इस वीडियो से अगर आपकी help हुई है तो प्लीज इसको like जरूर कर दीज़ेगा चानल को आप subscribe भी कर सकते हैं चलिए फिर मैं साहिल मिलूँगा आप से गली वीडियो में तब तक के लिए good bye